हाय एवरीवन, Anita Ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे पालक की बिल्कुल स्पेशल सी रेसिपी। ये बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी होती है। पालक अगर आपके घर में पनीर नहीं है तो आप टेस्टी सी रेसिपी बना सकते हैं उसकी जगह, इसकी रिप्लेसमेंट में। तो यहाँ पे हमने ली है पालक, यहाँ छोटी-छोटी पालक हमने ली है। इसको हमें अच्छे से धो लेना है। अच्छे से हम इसको धो लेंगे ताकि इसकी जो गंदगी है वो अच्छे से निकल जाए। इसको हम दो से तीन पानी अच्छे से धो लेंगे। धो लेने के बाद हम इसको छान करके रख देंगे ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। फिर उसके बाद इसे हमें बारीक बारीक काट करके रख लेना है। तो यहाँ पे हम तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे जीरा। जीरा हमारा चटचटाने लगा है तो इसमें हम डालेंगे हींग। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और जीरे को अच्छे से भुन जाने देंगे। इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे बारीक कटी हुई प्याज। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने दो छोटी साइज़ की प्याज ली है या फिर आप एक बड़ी साइज़ की प्याज ले सकते हैं। इसको हमें थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने देना है। फिर उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें मिलाएंगे हरी मिर्च और अदरक लहसुन। यहाँ पे हमने कुटी हुई अदरक लहसुन ली है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें इसको भून लेंगे ताकि इसका स्वाद और बढ़ जाए। और इसको हमें हल्का सा ब्राउन करना है प्याज को, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भुनना है। जब हल्की ब्राउनिश होने लगेगी प्याज तो इसमें हम डालेंगे हमारे कटे हुए टमाटर। यहाँ पे हमने एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ टमाटर लिया था, आप दो छोटे साइज़ की भी ले सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने तीखेपन के हिसाब से, जैसा आपको पसंद हो। इसके बाद हम मसालों को अच्छे से भुन जाने देंगे। टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा नमक। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से भुन जाए, सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी जो हैं वो हमारे इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। जब हमारे टमाटर अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हम मिलाएंगे मटर। यहाँ पे हमने मटर, हरी मटर का इस्तेमाल किया है। इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर हम इसे पक जाने देंगे। इसके लिए हम इसको ढक करके थोड़ी देर छोड़ देंगे। इसे हम पाँच से छः मिनट पकाएंगे। इसके बाद हम इसे दोबारा से चलाएंगे ताकि ये जो हमारी मटर है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे मसाले के साथ ही अच्छे से भुन भी जाए। तो यहाँ पे हमारे टमाटर और हमारी जो मटर है वो भुन चुकी है। तो इसमें हमने डाला है थोड़ा सा बेसन का पाउडर। तो यहाँ पे हमने दो छोटे चम्मच बेसन का पाउडर या फिर एक बड़े चम्मच बेसन का पाउडर ले सकते हैं। इसे भी हम थोड़ा अच्छे से भून लेंगे। इससे क्या होती है, जो ग्रेवी होती है वो बहुत अच्छी होती है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे हम मिलाएंगे अपनी कटी हुई हमारी पालक और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हम थोड़ा हाई कर लेंगे और इसे मिक्स करते हुए अच्छे से थोड़ा घुल जाने देंगे। देखिए कैसे हमारी जो पालक है वो सॉफ्ट होने लगी है। तो इस तरीके से इसको सॉफ्ट हो जाएगी जब ये अच्छे से, तो इसमें हम मिलाएंगे पानी और फ्लेम को हम हाई पे रखेंगे ताकि एक बार अच्छे से उबाल आ जाए, फिर तो हम इसे धीमा कर देंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें।
मिक्स कर लिया है, ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो इसलिए हम इसमें थोड़ा पानी और मिलाएंगे क्योंकि इसमें बेसन पड़ा है तो इससे जो टेक्सचर होता है वो और गाढ़ा हो जाता है। यहाँ पे इसको हम ढक करके थोड़ी देर उबलने देंगे पाँच से छः मिनट तक। पाँच से छः मिनट उबलने के बाद ये देख सकते हैं इसका टेक्सचर इस तरीके से हो चुका है और जो हमारी पालक है वो भी पकने लगी है, लेकिन ये भी अच्छे से मिक्स नहीं हुई है। धीरे धीरे जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसका टेक्सचर भी अच्छा हो जाएगा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसे हम दोबारा ढक करके थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः मिनट इसे हम और पकाएंगे और इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा गरम मसाला। यहाँ पे हमने आधा चम्मच गरम मसाला इस्तेमाल किया है। इसके बाद इसे भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है सब्ज़ी का वो कितना अच्छा आने लगा है, कितना स्मूथ सा है और जो हमारी पालक है वो भी अच्छे से पक चुकी है। तो हमारी जो सब्ज़ी है वो अच्छे से पक करके रेडी हो चुकी है। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है, हेल्दी होती है। जब इसको रख देंगे तो इसका टेक्सचर और क्रीमी सा और स्मूथ सा हो जाएगा। तो इसको हम निकाल लेते हैं। हमारी सब्ज़ी अच्छे से बन चुकी है। तो इसको निकालते देखिए कितना अच्छा टेक्सचर है इसका। ये हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और देखने में भी कितनी अच्छी है, ग्रीन ग्रीन सी। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करना, ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी है और ट्राई करके ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर कमेंट करें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.